नमस्कार, हमारा आज का टॉपिक है COMPUTER KEYBOARD. कम KEYBOARD क्या होता है, KEYBOARD कितने प्रकार के होते हैं, KEYBOARD में कितनी कीज़ होती है, कौन सी कीज़ क्या काम करती है, इन सब के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक COMPUTER KEYBOARD। KEYBOARD का आविष्कार सर्वप्रथम सन अठारह सौ अड़सठ में क्रिस्टोफर थेलम शोल्स ने किया था। उन्हें KEYBOARD का जनक भी कहा जाता है। KEYBOARD कंप्यूटर की एक महत्वपूर्ण इनपुट डिवाइस है। इसे हिंदी में कुंजी पटल कहते हैं। इसकी सहायता से हम कंप्यूटर में इनपुट के रूप में टेक्स्ट व न्यूमेरिक डाटा दर्ज कर सकते हैं। यह टाइपराइटर के समान होता है। इसमें लगभग 104 से 108 तक कीज़ होती है। KEYBOARD अंग्रेज़ी वर्णमाला के अक्षरों से बना एक शब्द है, जिसके प्रत्येक वर्ण अर्थात अक्षर का अपना एक अर्थ होता है, जो कुछ इस प्रकार होता है। के का अर्थ की, ई का अर्थ इलेक्ट्रॉनिक, वाई का अर्थ यट, बी का अर्थ बोर्ड, ओ का अर्थ ऑपरेटिंग, ए का अर्थ ए टू जेड, आर का अर्थ रिस्पॉन्स, डी का अर्थ डायरेक्टली। आज बाज़ार में कई प्रकार के KEYBOARD उपलब्ध हैं। इन सभी KEYBOARD की अलग-अलग विशेषताएँ होती है। KEYBOARD मुख्य रूप से निम्न प्रकार के होते हैं: membrane KEYBOARD, mechanical KEYBOARD, ergonomic KEYBOARD, gaming KEYBOARD, wireless KEYBOARD, multimedia KEYBOARD, laptop KEYBOARD, roll up KEYBOARD. सबसे पहला जो हमारा KEYBOARD आ रहा है मेम्ब्रेन KEYBOARD। यह एक ऐसा KEYBOARD होता है जिसमें कीज़ अलग-अलग होती है। इसका लाभ यह है कि यह रबर की मेम्ब्रेन से ढका रहता है, जो कीज़ को धूल मिट्टी से बचाता है। यह KEYBOARD काफ़ी सस्ता होता है। अगला KEYBOARD हमारा जो आ रहा है वो है मैकेनिकल KEYBOARD। मैकेनिकल KEYBOARD एक उच्च गुणवत्ता वाला KEYBOARD होता है। इसमें कीज़ के नीचे स्प्रिंग लगी रहती है। टाइप करते समय कीज़ से टाइपराइटर के समान आवाज़ आती है। अगला जो हमारा KEYBOARD है एर्गोनॉमिक KEYBOARD। यह विशेष प्रकार का KEYBOARD होता है जो उपयोगकर्ता की कार्य क्षमता को बढ़ाता है और साथ ही साथ लगातार टाइपिंग के कारण उत्पन्न होने वाली समस्याओं को भी कम करता है। यह अन्य KEYBOARD की तुलना में थोड़ा महँगा होता है। अगला जो हमारा KEYBOARD है वो है गेमिंग KEYBOARD। इस KEYBOARD की डिज़ाइनिंग काफ़ी आकर्षक होती है। जो लोग कंप्यूटर पर गेम खोल खेलने के शौकीन होते हैं उनके लिए यह KEYBOARD बेस्ट है।
इसमें बैकलिट कीज़, मल्टीमीडिया कीज़ और वायरलेस कनेक्टिविटी जैसे एक्स्ट्रा फीचर्स होते हैं। बैकलिट कीज़ के माध्यम से हम अंधेरे या कम रोशनी में भी गेम खेल सकते हैं। मल्टीमीडिया कीज़ के माध्यम से हम बिना गेम को डिस्टर्ब किए ब्राइटनेस और साउंड को कंट्रोल कर सकते हैं। यह KEYBOARD सबसे महँगा होता है। अगला जो हमारा KEYBOARD है वो है वायरलेस KEYBOARD. यह विशेष प्रकार का KEYBOARD होता है जिसे कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए किसी केबल या कनेक्टर की आवश्यकता नहीं होती है। यह रेडियो फ्रिक्वेंसी, इंफ्रारेड अथवा ब्लूटूथ तकनीक के माध्यम से कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेट करता है। यह बैटरी द्वारा ऑपरेट होता है। इसकी विशेषता यह है कि इसके द्वारा आप दूर बैठे बैठे भी कंप्यूटर को इनपुट दे सकते हैं। अगला जो हमारा KEYBOARD है वो है मल्टीमीडिया KEYBOARD. यह सबसे लोकप्रिय कीबोर्डों में से एक है। इसमें email, multimedia player, internet browser और सर्च इंजन को ओपन करने की सुविधा होती है। कुछ मल्टीमीडिया KEYBOARD में वेब ब्राउज़र में आगे और पीछे जाने, वॉल्यूम बढ़ाने घटाने और मल्टीमीडिया फ़ाइल में एक फ़ाइल से दूसरी फ़ाइल ओपन करने की क्षमता होती है। अगला जो हमारा KEYBOARD है वो है लैपटॉप KEYBOARD. यह विशेष प्रकार का KEYBOARD होता है जिसे यह विशेष प्रकार का KEYBOARD होता है जिसे लैपटॉप में प्रयोग किया जाता है, इसीलिए इसे लैपटॉप KEYBOARD कहते हैं। इसका लेआउट थोड़ा अलग होता है क्योंकि इन्हें लैपटॉप के आकार के अनुसार डिज़ाइन किया जाता है। अधिकांश लैपटॉप में दाईं ओर का न्यूमेरिक कीपैड हटा दिया जाता है। अंतिम जो हमारा KEYBOARD है वो है roll up keyboard. Roll up keyboard high elastic polymer से बना एक पोर्टेबल KEYBOARD होता है और इसे फोल्डेबल KEYBOARD भी कहा जाता है क्योंकि इसे फोल्ड करके आसानी से कहीं पर भी ले जाया जा सकता है। इसकी कीज़ काफ़ी मुलायम होती है और यह वाटरप्रूफ भी होता है। हम KEYBOARD की संरचना के आधार पर इसकी कीज़ को छः भागों में बांट सकते हैं। Alpha numeric key, numeric key, function keys, special purpose keys, modifier keys and cursor keys. सबसे फर्स्ट जो हमारी कीज़ आती हैं वो है अल्फ़ा न्यूमेरिक की। इन कीज़ का उपयोग कर कंप्यूटर में डाटा फीड किया जाता है, साथ ही टाइपिंग के लिए भी इन कीज़ का उपयोग करते हैं। इनमें ए से लेकर जेड तक के लेटर, ज़ीरो से लेकर नौ तक के अंक तथा स्पेशल करेक्टर शामिल होते हैं। केवल अल्फ़ाबेट की को प्रेस करने पर स्मॉल लेटर टाइप होते हैं, जबकि शिफ्ट की के साथ अल्फ़ाबेट की को प्रेस करने पर कैपिटल लेटर टाइप होते हैं। इसी प्रकार केवल नंबर की को प्रेस करने पर नंबर टाइप्स होते हैं तथा शिफ्ट के साथ नंबर की को प्रेस करने पर उसके ऊपर प्रिंट स्पेशल कैरेक्टर टाइप होते हैं। इस कीपैड में दी गई कैप्स लॉक को प्रेस करने पर केवल अल्फ़ाबेट की को प्रेस कर कैपिटल लेटर टाइप किए जा सकते हैं। अगली जो हमारी कीज़ आ रही हैं वो है न्यूमेरिक कीज़। कीपैड में दाईं ओर नंबर टाइप करने के लिए एक अलग से कीपैड होता है जो न्यूमेरिक कीपैड कहलाता है। इस कीपैड में ज़ीरो से लेकर नौ तक दस नंबर की, इसके अलावा सात अन्य की जैसे enter, delete, plus minus, star, slash तथा नम लॉक की को मिलाकर कुल सत्रह कीज़ होती हैं, जैसा कि चित्र में प्रदर्शित है। न्यूमेरिक कीपैड की कीज़ को नम लॉक की द्वारा इनेबल या डिसेबल किया जाता है। अगली जो हमारी कीज़ है वो है फ़ंक्शन कीज़। प्रत्येक KEYBOARD में अल्फ़ा न्यूमेरिक KEYBOARD के ऊपर F1 से लेकर F12 तक कुल 12 फ़ंक्शन की का एक सेट होता है। इन कीज़ का उपयोग कंप्यूटर में विशिष्ट कार्यों के लिए किया जाता है। ये निर्देशों को शॉर्टकट के रूप में प्रयोग करने में सहायक होती है। इन कीज़ का कार्य ऑपरेटिंग सिस्टम या वर्तमान में चल रहे प्रोग्राम पर निर्भर करता है। नेक्स्ट जो हमारी की है वो है स्पेशल पर्पस की। ये की कुछ विशेष कार्यों के लिए प्रयोग की जाती हैं, जैसे insert, home, page up, page down, end, delete, pause and break, scroll lock, print screen आदि। ये सभी स्पेशल पर्पस कीज़ होती हैं। अगली जो हमारी कीज़ है वो है मॉडिफायर की। इन कीज़ में शिफ्ट, कंट्रोल की, विंडो की तथा अल्ट की शामिल होती हैं। केवल इन्हें दबाने पर कोई कार्य संपन्न नहीं होता है, परंतु जब इन्हें अन्य कीज़ के साथ प्रयोग में लाया जाता है तो ये उन कीज़ के इनपुट को बदल देती हैं, इसलिए ये मॉडिफायर कीज़ कहलाती हैं। अंत में जो हमारी कीज़ आती है वो है नेविगेशन की। नेविगेशन की का उपयोग कंप्यूटर स्क्रीन पर कर्सर को मूव कराने के लिए किया जाता है। इनमें मुख्यतः चार कीज़ होती हैं जिन पर तीर के निशान बने होते हैं, जैसा कि चित्र में प्रदर्शित है। बाईं ओर के तीर के निशान वाली की को लेफ़्ट की, दाईं ओर के तीर के निशान वाली की को राइट की, ऊपर की ओर तीर के निशान वाली की को अप की ओर नीचे की तरफ़ तीर के निशान वाली की को डाउन की कहते हैं। इन कीज़ के साथ आप कर्सर को स्क्रीन पर बाएँ से दाएँ और ऊपर से नीचे मूव कर सकते हैं, इसीलिए इन्हें कर्सर कंट्रोल की भी कहा जाता है। अंत में KEYBOARD से संबंधित कुछ प्रश्न आपके सामने प्रस्तुत हैं। KEYBOARD को क्वर्टी KEYBOARD क्यों कहा जाता है? KEYBOARD को क्वर्टी KEYBOARD इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके पहले छह अक्षर Q W E R T Y से शुरू होते हैं, इसलिए इसे क्वर्टी KEYBOARD कहते हैं। KEYBOARD लेआउट कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, क्वर्टी और नॉन क्वर्टी। KEYBOARD क्या कार्य करता है? KEYBOARD का कार्य कंप्यूटर को इनपुट देना है। KEYBOARD में फ़ंक्शन की की संख्या कितनी होती है? बारह, एफ वन से एफ बारह तक। KEYBOARD में कितने नंबर कीज़ होते हैं? KEYBOARD में नंबर कीज़ जो होती है वो दस होती हैं, ज़ीरो से लेकर नौ तक। KEYBOARD में कितने अल्फ़ाबेट की होते हैं? KEYBOARD में छब्बीस अल्फ़ाबेट कीज़ होती हैं।
KEYBOARD किस प्रकार की डिवाइस है? KEYBOARD इनपुट डिवाइस है। कंप्यूटर की KEYBOARD कितने बटन होते हैं? 104 बटन होते हैं। KEYBOARD को किसने बनाया? KEYBOARD के जो आविष्कारक है उनका नाम है क्रिस्टोफर थेलम शोल्स। इन्हें KEYBOARD का जनक भी कहा जाता है। KEYBOARD का आविष्कार कब हुआ? KEYBOARD का आविष्कार सन अठारह सौ अड़सठ में हुआ। इस प्रकार आज के इस वीडियो में हमने KEYBOARD के बारे में विस्तार से चर्चा की। अगले वीडियो में किसी और टॉपिक पर आपके साथ चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।